Hello Everyone, मैं हूं दिव्या कश्यप फ्रॉम dkart265। तो आप सभी का हमारे dkart265 channel पर स्वागत है। तो मैं आज सबसे पहले आपको सॉरी बोलूँगी क्योंकि मैंने बहुत दिनों से आ, कोई videos अपलोड नहीं किए हैं, क्योंकि कुछ रीज़न था इसकी वजह से मैं videos अपलोड नहीं कर पा रही थी। और आ, मुझे लगता है कि आप लोगों ने काफ़ी मिस किया होगा और आगे के पार्ट देखने के लिए भी आप एक्साइटेड होंगे, rangoli सीखने के लिए एक्साइटेड होंगे होंगे। पर आज मैं rangoli नहीं सिखाने वाली हूँ, मैं आपको बहुत ही अच्छी एक rangoli दिखाने वाली हूँ कि और सोच रही हूँ कि आप लोगों को काफ़ी पसंद आने वाला है और आप फिर हम मेरे तारीफ़ों के फूल बांधने
कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
वाले हैं। ओ सॉरी, <laughs> मैं तो कुछ भी सोचते रहती हूँ। मुझे लगता है कि आप वो rangoli देख के शायद मेरा तारीफ़ कर सकते हैं, नहीं कर ही सकते हैं, वैसे मैं मना नहीं करूँगी अगर आप मेरी तारीफ़ करना चाहें तो। मैं जो आज rangoli में आ रही हूँ आप उन्हें अच्छे से जानते हैं, आपने उनकी धारावाहिक देखी है। <laughs> तो धारावाहिक मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि वो काफ़ी टाइम पहले आया था, जिसको हमारे दादा दादी नाना नानी ने भी देखा हुआ है, मम्मी पापा ने भी देखा हुआ है और हमने भी देखा है। और अभी जो कोविड टाइम था तब उसे सबने देखा है। <laughs> एक दो धारावाहिक जो थी है ना, उसमें से वो एक धारावाहिक थी जो आ रही थी। तो फिर चलिए फिर हम शेयर करते हैं कुछ अपनी यादें rangoli बनाते बनाते हुए। तो आप भी कमेंट करके बिल्कुल बताइएगा आपने कितनी बार देखी है और आपकी क्या यादें हैं, क्या मेमोरीज़ हैं उन ये जो धारावाहिक है उनको लेकर। तो चलिए फिर हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ एक लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा क्योंकि बहुत ही मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने में। और साथ ही साथ subscribe ज़रूर करिएगा हमारे channel को और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए फिर हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि इस rangoli को बनाने में मुझे कितनी सारी ट्रेजेडियाँ झेलनी पड़ी है। तो सबसे पहले तो उसी दिन काफ़ी सारे मेहमान आ गए एक के बाद एक। मैं rangoli का जो स्केच है वो बना के रखी थी, पर फिर जैसे ही मैं कलर्स करने बैठती थी कोई ना कोई मेहमान आ जाते थे, तो इसके वजह से मुझे कलर्स करना छोड़कर उनके साथ जाके बैठना पड़ता था। फिर उसके बाद और दूसरा जो था वो बार बार लाइट ऑफ हो जाता था, तो शाम का टाइम हो गया था और बार बार लाइट ऑफ होने की वजह से पूरा अंधेरा हो जाता था और फिर मुझे rangoli बनाने में काफ़ी दिक्कत आ रही थी। और फिर उसके बाद जितने भी जो कीड़े मकोड़े होते थे वो सारे मेरी rangoli पे ही आके कूद जाते थे और मेरी rangoli को बनाने देना नहीं चाहते थे। मतलब हर कोई जो है वो मिल के मेरी rangoli को ख़राब करने के लिए लगा हुआ था। मुझे तो ऐसा लग रहा था कि पता नहीं मेरी rangoli बन पाएगी कि भी नहीं, इतनी ट्रेजेडी तो कभी नहीं हुई है। और फिर जो लास्ट ट्रेजेडी थी वो ये था कि दीपिका जी का जो फेस था वो तो बन गया, बट अरुण जी का जो फेस बनने को था तब उसमें से कुछ ही पार्ट मैं रिकॉर्ड कर पाई, क्योंकि उसके बाद फिर मेरे फ़ोन पे ना ज़्यादा चार्ज था और ना ही ज़्यादा मेमोरीज़। तो वो मैं रिकॉर्डिंग के लिए तो रख दी थी, बट बीच में वो फ़ोन जो है वो ऑफ़ हो गया था। फिर उसके बाद अचानक से देखी, मुझे बहुत बुरा लगा। फिर उसके बाद मैं चार्जिंग पे लगाई एंड फिर फिर जाके मैं वीडियो स्टार्ट की। तो फिर मैं पूरी <laughs> rangoli बनाने के बाद देखी कि वो तो मेमोरी फुल हो चुका था मेरे फ़ोन का और बाकी का पार्ट उस पर रिकॉर्ड ही नहीं हुआ है। तो ऐसे ऐसे जो ट्रेजडियाँ है वो इस rangoli में मेरे साथ हुआ। <laughs> और फाइनली मेरा rangoli बन गया। और फिर उसके बाद जो प्रॉब्लम आती है वो कि rangoli दिखने में सामने से तो बहुत ही अच्छी दिखती है, बट फ़ोटो लेने टाइम वो वैसी नहीं आती है, क्योंकि वो रेत है उसके वजह से तो एक बात वो अलग ही दिख जाता है rangoli. और फिर दूसरी बात ये कि मोबाइल का जो कैमरा है उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है मेरा। और फिर जो rangoli है वो जितनी ज़्यादा मुझे अच्छी दिख रही थी वो उतनी ज़्यादा फ़ोटोज़ पे अच्छी नहीं दिख रही थी, videos पे अच्छी नहीं दिख रही थी। बट फिर मैंने सोचा चलो ठीक है कोई बात नहीं, अब क्या ही कर सकते हैं, ये तो सिर्फ मेरा प्रॉब्लम नहीं है, ये हर आर्टिस्ट का प्रॉब्लम है। फिर अब ये तो हुई कि <laughs> सारी चीज़ें मिलके मुझे rangoli कैसे बनाने देना चाहती थी वो वाली बात। मैं जो बोली थी कि मेमोरीज़ के बारे में, तो हमारे टाइम पे हम तो बहुत छोटे छोटे थे तब रामायण आता था और सब कोई मिल के हम लोग देखा करते थे, घर में सभी कोई मिल के रामायण देखा करते थे। और मेरे पास तो उतनी ज़्यादा मेमोरीज़ नहीं है, बट मेरे जो पापा मम्मी और चाचा जी हैं तो वो बताते हैं कि उनके टाइम पे जब रामायण आता था तब लोग पहले से ही काफ़ी जल्दी खाना खाना वाना खा वा कर वहाँ पर बैठ जाते थे टीवी के सामने। और सबके यहाँ टीवी हुआ नहीं करता था, किसी एक के यहाँ ही रहता था गाँव में, तो उनके यहाँ सभी के सभी टीवी देखने जाते थे और टीवी देखने जाते थे। और उस टाइम तो एंटीना हुआ करता था और एंटीना पे भी उनको भी इधर उधर घुमा के सिग्नल लाना पड़ता था। और मतलब लोग इतने एक्साइटेड हुआ करते थे देखने के लिए कि और उनको एकदम बिल्कुल रियल भगवान की तरह मानते थे। वो आज भी वैसा ही मानते हैं। कहते थे कि वो पहले से जगह रखी जाती थी अपनी अपनी <laughs> जो पहले पहुंचा वो अपना जगह रख लेता था, कोई चटाई वटाई रख के कि ये हमारा प्लेस है ऐसा। तो ऐसी ही कुछ टाइप की स्टोरी बताया कर बताते हैं।
इस वीडियो में सिर्फ इतनी ही स्टोरी बता पाऊँगी क्योंकि वीडियो काफ़ी छोटा है, उतना बड़ा नहीं है और इतनी बड़ी सी, इतने ही वीडियो पे इतना सारा <laughs> मेमोरीज़ नहीं बताया जा सकता। तो चलिए फिर आप भी अपनी एक मेमोरी शेयर करिए और साथ ही साथ मुझे कमेंट करके बताइए कि मेरी rangoli आपको कैसी लगी है और एक कमेंट ज़रूर करिएगा जय सिया राम करके, और साथ ही साथ अपनी मेमोरीज़ भी बताइएगा कमेंट करके कि आपके साथ क्या हुआ, आ, आपके साथ ऐसी कौन सी मेमोरीज़ है जो कि आप उस टाइम से अभी तक बिल्कुल भूल नहीं पाते, याद है आपको। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पे। कम तो जाने से पहले लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर जाइएगा। तो अभी के लिए जय सिया राम।